बॉलिवुड और टीवी शोज की निउस चाहिए तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें लेटिस निउस सबसे पहले पाने के लिए भले ही आज की पीडी दूरदर्शन के उस रामायन का अनुभव नहीं ले पा रही हो जिसके प्रसारित होते ही सब टीवी के सामने बैठ जाते थे यहां तक की रामायन सीडर प्रसारित होने के दोरान रस्ते गलियों में एक बच्चा भी नहीं दिखता था लेकिन ऐसा लग रहा है कि इतिहास फिर से दोहराया जा रहा है क्योंकि इस बार दूरदर्शन पर रामायन फिर से प्रसारित हो रही है और बाहर कोई व्यक्ति दिखाई नहीं दे रहा लेकिन इस बार वज़ा कुछ और है कोरोना वाइनस जिसमें 21 दन का लोग टाउन है और सभी लोग घर पर वैट कर एक बार फिर से रामायन पुरी परिवार के साथ देख रही है 22 साल के लंबे समय में बहुत कुछ बदल गया है रामायन के वो यादगार किरदार जो आज भी लोगों के जहन में हैं लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दे कि उनमें से पांच कलाकार अब इस दुनिया में नहीं रहे तो चली आज हम इस वीडियो के माध्धम से आपक किया उनकी मृत्यू साल अन्यस्व皂 में ही हो गई थी माताक कोशल्या का किरदार निभाने वाली कलाकार रामायन में माताक कोशल्या का वो किरदार नहीं भुलाया जा सकता उस इंजाम दिया था अभीनेत्री जैश्रित गडगर्डी अब वो इस दुनिया में नहीं रहे उनकी मृत्यू साल 2008 में हो गई थी पवन पुत्र हनुमान जी का किरदार निभाने वाले आक्टर ये किरदार ऐसा था जिसे आज भी हनुमान जी के भक्त भुलाई नहीं भूल सकते इतने शिद्दत से हनवान जे का किरदार निभाने वाले और कोई नहीं बलकी दारा सिंथे जो अपने पहलवानी के कारण दुनिया भर में मश्रूर थे दुखत बात तो ये है कि आज वो हमारे बीच नहीं रहे उनका निधन साल 2012 में हार्ट अटेक के चलते हुआ था मेगनात का किरदार निभाने वाले एक्टर रावन के पुत्र मेगनात की गुसे को कौन नहीं जानता इतना बड़िया किरदार निभाने वाले एक्टर अब इस दुनिया में नहीं रहे आपके जानकारी के लिए बता दे कि इनका नाम विजय अरोडा था और इनका निधन साल 2007 में हुआ भरत का किर्दार निभाने वाले एक्टर मगवान राम के सबसे प्रिया भाई भरत जिसे पूरे अयोध्या डगर का राजा गोशिक कर दिया गया था लेकिन राजगदी को ठुकरा कर 14 साल तक भाई राम की प्रतिक्षा करते रहे और श्री राम की तरह ही कुटिया पर रहे ऐसे आग्याकारी भाई भरत का इतनी शिदत से किर्दार निभाया और सकलाकार का नाम था संजय जोग जिनका निधन 40 वर्ष की उम्र में ही लिवाफ फेल होने की बज़ए से उनका निधन हो गया अगर आपको यह रिपोर्ट पसंद आई तो से लाइक और शेय करें साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करें जरूर बताएं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग निउस के लिए